Hello friends, welcome to my channel Target ssc gk। दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने जा रहे हैं मध्यकालीन भारत के बारे में, जिसका हमारा ये तीसरा video है भारत मे यूरोपियन का आगमन। इस video में हम लोग, इस video को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है दोस्तों। जैसे कि पहले पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे यूरोपियनों का भारत में आगमन और दूसरे में पढ़ेंगे हम लोग अंग्रेजों का भारत पर आक्रमण। ठीक है, video को स्टार्ट करते हैं। तो बात करते हैं, सबसे पहले जो भारत में आए थे वो यूरोपियनों में पुर्तगाली भारत आए थे। वास्को डी गामा सबसे पहले उन्नीस चौदह सौ अंठानवे में कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। पुर्तगालियों ने सबसे पहले व्यापारिक कोठी कोचीन में लगाई थी, जैसा कि आप मैप में भी देख सकते हैं। कालीकट के जमोरिन ने इनका स्वागत किया था। भारत और यूरोप के बीच समुद्री मार्ग की खोज करने वाला वास्को डी गामा ही था। 1505 में फ्रांसिस्को द अल्मेरा ने भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर आया था। और कुछ पॉइंट देखते हैं, जैसे कि अल्बुकर्क ने गोवा को जीता था और आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली थी। उसके बाद भी गोवा पर पुर्तगालियों का शासन था। गोवा को उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में आज़ादी मिली। पुर्तगालियों ने गोवा के साथ दमन एंड दीव को भी जीता था। भारत में जहाज निर्माण, तंबाकू की खेती, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत पुर्तगालियों ने ही की थी। पुर्तगालियों के बाद भारत में डच लोग आए थे। तो देखिए दोस्तों, डच लोग उसके बाद आए। हम लोग बात करेंगे डच के बारे में। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम लोग वही पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जो कि एक एग्जाम में काफ़ी पूछा गया हो या उससे रिलेटेड चीज़ें पूछी जा रही हो। हम लोग यहाँ पे बहुत सारा डिटेल्स में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि एग्जाम में जहाँ से क्वेश्चन आता है बस वही पॉइंट्स देखना है। ठीक है, तो हम लोग आगे बात करते हैं। भारत में पहला डच यात्री कार्नेलिस हस्तमान पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में आया था। भारत के पूर्व में ये सुमात्रा में पहुंचा था, जैसे कि आप मैप में देख रहे हैं। डचों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी फैक्ट्री 1605 में मसूलीपट्टनम में लगाई थी। डचों ने अपनी दूसरी व्यापारिक कोठी पुलीकट में स्थापित की थी, जहां उन्होंने अपने स्वर्ण सिक्के, यानी स्वर्ण सिक्के जो चलाए थे उन्होंने, जिसको पैगोडा बोला जाता था, उसको ढाला था और पुलीकट को ही सभी गतिविधियों का केंद्र बनाया था। ठीक है दोस्तों, तो ये जैसे कि आप देख सकते हैं पाल पुलीकट जो है मैप में कहाँ पे है। इसके बाद डच ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना 1602 ईस्वी में की गई थी। डचों और अंग्रेजों के बीच वेदरा का युद्ध हुआ, जिसमें अंग्रेजों ने डचों को पूरी तरह से हरा दिया था। ये युद्ध सत्रह सौ उनसठ में हुआ था दोस्तों। इस युद्ध का डेट और हम लोग ईस्वी याद रखेंगे, ये एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और video को लाइक ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, तो इसके बाद डच के बाद जो है भारत में अंग्रेज आए थे। इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम ने ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार पत्र प्रदान किया था। अधिकार पत्र प्रदान किया था मतलब यहाँ पे उन लोगों को व्यवसाय करने के लिए, व्यापार करने के लिए छूट दी थी। भारत में आने वाला प्रथम अंग्रेज विलियम हॉकिंस था, जो जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में अप्रैल 1609 में जहांगीर के दरबार में आया था। दोस्तों, मैंने आपको पिछला लेक्चर जो मेरा आया था, जिसमें हम लोगों ने मुगल सल्तनत के बारे में बात करी थी, उसमें मैंने बताया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो पहला अंग्रेज़ था जो कि विलियम हॉकिंस था, जो प्रथम बार भारत में आया था। भारत में आने वाला पहला अंग्रेज जहाज रेड ड्रैगन था। पूर्वी तट पर अंग्रेजों ने अपना प्रथम व्यापारिक कोठी मसूलीपट्टनम में 1611 में खोला, जबकि पश्चिम तट पर सूरज सूरत में 1613 ईस्वी में स्थापित किया था। पहली बार सूरत में 1608 में व्यापारिक कोठी स्थापित करने का प्रयास किया गया था, लेकिन उस समय ये हो नहीं पाया था। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद 1632 में गोलकुंडा के सुल्तान ने अंग्रेजों को एक सुनहला फरमान दिया, जिसके अनुसार अंग्रेज सुल्तान को 500 पैगोडा वार्षिक कर देकर, पैगोडा यहाँ पे रुपया को डिनोट कर रहा था उस समय, देकर गोलकुंडा राज्य के बंदरगाह पर व्यापार कर सकते थे, उनको व्यापार करने की छूट दे दी थी। फिर 1661 में पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ऑफ बेलेजा एवं ब्रिटेन के राजकुमार चार्ल्स द्वितीय का विवाह हुआ। इस अवसर पर दहेज के रूप में पुर्तगालियों ने चार्ल्स द्वितीय को बम्बई प्रदान किया था। उसके बाद बम्बई पर जो है अंग्रेजों का शासन हो गया था। सोलह सौ अड़सठ में चार्ल्स द्वितीय ने बम्बई को 10 पाउंड के वार्षिक किराए पर ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया था। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद सोलह सौ सतासी में अंग्रेज, अंग्रेजों ने पश्चिमी तट पर मुख्यालय सूरत से हटाकर बम्बई को बना लिया था। यहाँ तक हमने देखा कि मतलब कि अब जो है इनका सोलह सौ सतासी में अंग्रेजों का जो मुख्यालय था, मुख्यालय वो सूरत से हटकर बम्बई हो गया था। आगे हम देखते हैं कि अंग्रेजों के बाद फ्रांसीसी जो है भारत में आए थे। भारत में आने वाला प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले था। ठीक है दोस्तों, इसको याद रखेंगे, नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये डुप्ले। भारत में फ्रांसीसियों ने प्रथम कोठी फ्रैंको कैरो के द्वारा सूरत में सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में स्थापित की गई थी। सोलह सौ चौहत्तर में फ्रांसीसी मार्टिन ने पौंडीचेरी की स्थापना की थी। दूसरा कर्नाटक युद्ध जो कि सत्रह सौ पहला भी हुआ था दोस्तों, जो कि हमको उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। दूसरा कर्नाटक का युद्ध जो था सत्रह सौ उनचास से लेकर के सत्रह सौ चौवन में हुआ था। इसमें फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले की हार हुई और उसे वापस बुला लिया गया और उसकी जगह पर गोदेहू को भारत में अगला गवर्नर बनाया गया। फिर 1760 में अंग्रेजी सेना ने सर आयर कुट के नेतृत्व में वासिंगवास वांडीवास की लड़ाई में फ्रांसीसियों को बुरी तरह से हरा दिया था और 1761 में अंग्रेजी अंग्रेजों ने पौंडीचेरी को फ्रांसीसियों से छीन लिया था। तो इस पार्ट में हमने देखा कि यूरोपियनों का भारत में आगमन। इसमें हमने देखा कि सबसे पहले जो है पुर्तगाली भारत में आए, उसके बाद डच लोग आए, उसके बाद अंग्रेज आए और फिर लास्ट में जो है फ्रांसीसी आए। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं कि अंग्रेजों का भारत पर आक्रमण। 1740 में गिरिया के युद्ध में सरफराज को मारकर बिहार के सर सूबेदार अलविदा खां अलवर्दी खां का नवाब बना, जिसने अपने शासनकाल में मुगलों को राजस्व देना बंद कर दिया और इसके शासनकाल में इसके कारण ही बंगाल इतना समृद्ध हो गया कि इसको भारत का स्वर्ण कहा जाने लगा। इसका उत्तराधिकारी सिराजुद्दौला हुआ। सिराजुद्दौला जो कि 20 जून 1756 को काल कोठरी की त्रासदी, यानी कि जिसको हम लोग ब्लैक होल ट्रेजेडी के नाम से जानते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नामक घटना की वजह से सिराजुद्दौला ने 20 जून की रात को 146 अंग्रेज व्यक्तियों को छोटी सी कोठरी में बंद कर दिया था, जिसके अगले दिन गेट खोलते ही देखा गया कि 23 ही उसमें जिंदा बचे थे।
इससे 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को अंग्रेजों के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच युद्ध हुआ, जिसमें कि सेनापति मीर जाफर की धोखाधड़ी के कारण सिराजुद्दौला जो है पराजित हो गया। इसके ही सेनापति ने इसको धोखा दिया था, जिसके कारण ये हार गया था युद्ध। आगे जो है सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ और अंग्रेजों ने फिर 23 अक्टूबर सत्रह में सेनापति हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में बक्सर का युद्ध लड़ा, जिसमें कि मीर कासिम को पराजित करके पूरे बंगाल पर कब्जा कर लिया था। मैसूर के सुल्तान और उसके पुत्र टीपू सुल्तान को युद्ध में पराजित कर मैसूर राज्य पर कब्जा कमा लिया था। यहाँ पे हमारा दोस्त, यहाँ पे जो है अंग्रेजों का भारत पर आक्रमण लेक्चर पूरा समाप्त होता है। आगे जो है हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। हम लोग छोटा सा टेस्ट लगाते हैं दोस्तों, जिसमें कि हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है कि वो अंग्रेज जिसने कि जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया था। तो मैंने लेक्चर में बताया था दोस्तों कि तीन आए थे, जिसमें कि इसमें हमारा ऑप्शन जैसे कि है sir Thomas Roe, Rolt Beta, sir Jones, sir John Shore. इसमें हमने बताया था सर थॉमस रो जो कि पहला अंग्रेज था जो कि दरबार में भेंट किया था। चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा कहाँ उतरा था? दोस्तों मैंने बताया था आपको लेक्चर में कि कालीकट बंदरगाह पे सबसे पहले उतरा था और उसका स्वागत जो है जमोरी ने किया था। भारत में अंग्रेजों ने 1612 में अपनी फैक्ट्री कहाँ लगाई थी? ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों गोवा, आर्किट, हुगली, वसुंधरा। मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले जो है भारत में अंग्रेजों ने फैक्ट्री सूरत में लगाई थी। उस टेस्ट को आगे लेकर चलते हैं और बात करते हैं अगले क्वेश्चन कि निम्न में से कौन व्यापार के लिए अंत में आया था। मैंने आपको सीरीज बताया था दोस्तों कि डच, फ्रांसीसी, अंग्रेज, पुर्तगाल, इसमें जो है सबसे अंत में फ्रांसीसी आए थे। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भी कौन सा भाग पुर्तगालियों के अधीन रहा था? तो मैंने बताया था आपको कि गोवा जो है, गोवा पर 1961 तक जो है पुर्तगालियों का शासन रहा था और गोवा जो है 1961 में स्वतंत्र हुआ था। तो हमारा जो ए ऑप्शन है सही है दोस्तों। किस यूरोपियों ने भारत में सबसे पहले व्यापार फैलाया था? मैंने आपको बताया था कि किस व्यापारियों में सबसे पहले जो है पुर्तगाली आए थे और उन्होंने अपना व्यापार फैलाया था। यहाँ पे दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि क्वेश्चन टेस्ट में और ये क्वेश्चन काफ़ी आ रहा है और इससे आपको अंदाज़ा लग रहा होगा किस टाइप का एग्जाम में क्वेश्चन आता है। और यहाँ पे मैंने बताया ही भी है आपको कि किस तरह का क्वेश्चन जो है ज़्यादा पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन जो है हम देखते हैं कि पौंडीचेरी के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। ये यूपीएससी में पूछा गया है 2010 में। पहला ऑप्शन है कि पहला है कि पौंडीचेरी पर कब्जा करने वाली पहली शक्ति फ्रांसीसी थे। दूसरा में कहा गया है कि अंग्रेजों ने कभी पौंडीचेरी पर कब्जा नहीं किया था। और तीसरा कह रहा है कि पौंडीचेरी पर कब्जा करने वाली दूसरी यूरोपियन शक्ति पुर्तगाल है। कौन सा स्टेटमेंट सही है? इसमें आ, हमने आपको बताया था दोस्तों कि पौंडीचेरी पर कब्जा करने वाला पहली शक्ति जो थी फ्रांसीसी थी, और बाकी दोनों जो ऑप्शन सही सॉरी गलत है, इसलिए हमारा ए जो ऑप्शन है वो सही है, केवल एक सही होगा। और यहाँ पे हमारा जो है क्वेश्चन टेस्ट है समाप्त होता है दोस्तों। हमारे जो अगला लेक्चर आएगा मॉडर्न हिस्ट्री पे आ रहा है, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि जो है हम आप तक इस तरह का वीडियो पहुंचाते रहें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।